नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। चलिए आज जान लेते हैं कि ordinance आ तो चुका है, lok sabha में बिल को पेश कर दिया गया दिल्ली विधेयक को, और अब देखिए यहां पर ये चर्चा हो रही है कि आखिर दिल्ली सरकार की कितनी शक्तियां इससे घटते हुए नजर आएंगी। बड़ी खबर इस वक्त की, देखिए यहां पर lok sabha में इसको पारित कर दिया गया है, अब बारी है rajya sabha की। हालांकि दिल्ली अध्यादेश का जो मामला है उस पर सदन में चर्चा नहीं हो पाई, सदन हंगामे की भेंट चढ़ गई। अब हंगामे की भेंट इसलिए चढ़ रही है क्योंकि बार बार विपक्षी पार्टियां ये हंगामा कर रही हैं विधेयक को लेकर, विधेयक के साथ साथ अविश्वास प्रस्ताव दो मुद्दों को लेकर लगातार ये हंगामा rajya sabha lok sabha में बरप रहा है, उच्च सदन भी और निम्न सदन भी। अब देखिए दर्शकों, यहां पर कहा जा रहा है कि तमाम नेता इससे बौखलाहट में हैं और लगातार इसको लेकर बयान दे रहे हैं। पहले तो आप, मैं आपको बता दूं कि ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला पूरा का पूरा केंद्र सरकार के अधीन हो चुका है। इस विधेयक के अनुसार 19 मई को central government ने दिल्ली अध्यादेश लेकर आई, यानी ordinance को लेकर सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले को बदल दिया जहां सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि कानून व्यवस्था, इसके साथ जमीन और पुलिस, इन सबको छोड़कर सभी चीजों पर दिल्ली सरकार का हक होगा। यानी ट्रांसफर पोस्टिंग, दिल्ली के वरिष्ठ अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग या सभी कैडर के मजबूत अधिकारी, निम्न अधिकारी, मतलब हर स्तर के अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग दिल्ली सरकार के अधीन होगा। लेकिन नहीं, अब ये पहले से ही मामला उपराज्यपाल के साथ था, केंद्र सरकार के साथ था, तो केंद्र सरकार ने यही काम किया कि अध्यादेश लेकर आई और देखिए छह महीने में इसको पेश करना होता है और इसी वजह से इसकी तैयारी तेज हो चुकी थी और कल जाकर इस विधेयक को पेश किया गया lok sabha के भीतर। अब बारी rajya sabha की और अब इसीलिए बौखलाहट है। आपको बता दूं, lok sabha में केंद्र के पास बहुमत है, rajya sabha में थोड़ा मामला अटक रहा था, लेकिन BJD यानी बीजू जनता दल और वाईएसआर कांग्रेस पार्टी ने इसका समर्थन दे दिया है, बिल का सपोर्ट कर दिया है और इसी सपोर्ट की वजह से rajya sabha में भी केंद्र सरकार को आसानी होगी इस विधेयक को पेश करने में। अब देखिए जान लेते हैं कि अध्यादेश और ये जो विधेयक पेश किया गया है उसमें कितना अंतर है और ये भी मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से यहां पर दिल्ली सरकार की शक्तियों को कम कर दिया गया है और दिल्ली सरकार इससे तिलमिलाई हुई नजर आ रही है। दिल्ली सरकार की शक्तियां कम हो गई है और भी शक्तियां इनकी घट गई है। देखिए पहले मैं आपको बता दूं, अंत में हर ट्रांसफर पोस्टिंग की सिफारिश बस केंद्र सरकार के तहत दिल्ली सरकार कर सकती है। मतलब अगर किसी भी वरिष्ठ अधिकारी या किसी भी स्तर के अधिकारी की ट्रांसफर पोस्टिंग दिल्ली सरकार को अपने अकॉर्डिंग चाहिए तो उसे सिफारिश करनी होगी। और अब इसमें जो उपराज्यपाल होंगे, वीके सक्सेना अभी उपराज्यपाल हैं, देखिए उनके हस्ताक्षर और वो इसको गलत भी करार दे सकते हैं, वो इसमें संशोधन भी कर सकते हैं और इसके साथ साथ वो इस प्रस्ताव को अस्वीकार भी कर सकते हैं। मतलब दिल्ली सरकार दर्शकों अब सिफारिश करना होगा दिल्ली सरकार को, ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला, ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला तब तूल पकड़ा जब इनके एमएलए saurabh bhardwaj ने दो आईएएस अफसरों को डराने धमकाने की कोशिश की थी। उसके बाद से ही केंद्र सरकार तत्पर हो गई और उपराज्यपाल के पास ये शक्ति जाए, इसको सुनिश्चित करने के लिए 19 मई को देश के सर्वोच्च न्यायालय के फैसले को ही पलट कर रख दिया। देखिए, सदन में सरकार किसी भी विधेयक को ला सकती है। सुप्रीम कोर्ट अगर कुछ फैसला देता है उसके बाद भी केंद्र सरकार के पास ये ताकत होती है, इतनी शक्ति होती है कि वो किसी भी विधेयक को पास करा पाए। हालांकि इसमें rajya sabha और lok sabha में आंकड़े छूने होते हैं। अब दर्शकों, दो यहां पर पार्टी बढ़ गई भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में, वाईएसआर कांग्रेस और BJD, और इसकी वजह से ही दिल्ली सरकार की शक्तियां अब कुछ दिनों में ही घटती हुई नजर आएंगी, क्योंकि rajya sabha में भी BJP के पास, केंद्र सरकार के पास बहुमत है। आगे सुन लीजिए, दिल्ली सरकार अब बस केवल सिफारिश कर पाएगी, अंतिम फैसला एलजी साहब का होगा। अब एलजी साहब उस सिफारिश को स्वीकार भी कर सकते हैं, अस्वीकार भी कर सकते हैं और उसमें संशोधन भी कर सकते हैं। ये शक्तियां घटी। अब मैं आपको बता दूं कि इसमें एक अंतर ये आ रहा है कि केंद्र सरकार के पास अब वार्षिक रिपोर्ट प्रस्तुत करने के अध्यादेश के तहत अनिवार्य आवश्यकता को हटा दिया गया है। मतलब ये जो दिल्ली विधेयक को पेश किया गया है, इसमें केंद्र सरकार को वार्षिक रिपोर्ट जो देना था, जो अध्यादेश के मामले से जुड़ा था, उसकी आवश्यक नियमों को हटा दिया गया है। आगे मैं आपको बता दूं कि आधिकारिक रूप से यह कह दिया गया है कि चर्चा नहीं हो पाई है, लेकिन अब इस पर चर्चा होने की संभावना तेज है। कल इस पर चर्चा होगी और सरकार इसे जल्द से जल्द पास कराने की कोशिश करेगी। आगे मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से दिल्ली विधेयक में कुछ कानूनों में बदलाव हुआ है और क्या-क्या नया जोड़ा गया है, मैं आपको थोड़ी चर्चा उस पर बता देती हूं। देखिए, Amit Shah ने इस बिल को पटल पर रख दिया। इस दौरान Amit Shah ने माध्यम से तत्कालीन कानून के पीछे के कारण बताया। सदन में कहा Amit Shah ने कि इस सदन के पास कोई भी कानून लाने की शक्ति है। अनुच्छेद दो सौ उनचालीस के तहत इस सदन को दिल्ली पर कोई भी कानून लाने की शक्ति दे दी गई है। संविधान के तहत दिल्ली राज्य के संबंध में कोई भी कानून पारित करने की शक्ति है। अब देखिए, यहां पर कहा जा रहा है कि दोनों सदनों में दिल्ली सेवा विधेयक आराम से पास हो जाएगा। और अब यहां कहा जा रहा है कि कुछ शक्तियां अब जो दिल्ली सरकार के पास थी वो अब हट चुकी हैं, तो इससे केंद्र को फायदा होगा और ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़ा मामला है। अब देखिए, सरकार में कानून, जमीन और इसके साथ-साथ जिस तरीके से पुलिस, इन तीनों की जिम्मेदारी एलजी को थी और इसी वजह से केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया कि केंद्र के पास केवल यही शक्तियां हैं, बाकी दिल्ली सरकार के पास होगी। लेकिन अब ये पूरा का पूरा मामला अलग हो चुका है। अब देखिए, ताजा बयान सामने आ रहे हैं, एक एक करके मैं आपको बयान बताऊंगी। सबसे पहले चलिए adhir ranjan chowdhury जी की बात कर लेते हैं। adhir ranjan chowdhury क्या कह रहे हैं, देखिए उन्होंने कहा है कि ये गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड एडजर्नमेंट है, मतलब ये जो सरकार है इसने ही सदन को ठप कराया। मतलब जो फिलहाल मौजूदा सरकार है, केंद्र सरकार, BJP की सरकार, BJP सरकार की वजह से सदन ठप हो गया। अब यहाँ घिर गए हैं। घिर इसलिए गए हैं क्योंकि सदन ठप हो रहा है विपक्ष के हंगामे के कारण, सदन ठप हो रहा है वेल में आने के कारण, और इन्होंने कह दिया क्या, गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड एडजर्नमेंट। आगे मैं आपको बता दूं इन्होंने क्या कहा। इन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के नापाक मंसूबे सदन को खिलौना समझकर ये वाजिब मुद्दे पर हमसे चर्चा नहीं चाह रहे हैं और हम जिस मुद्दे पर चर्चा चाह रहे हैं ये उस मुद्दे पर चर्चा नहीं कर रहे हैं। ये दो मुंह रवैया सरकार का देखने को मिल रहा है। सदन को ठप कर दिया, सरकार ने खुद सदन को ठप किया है, ये कहा है adhir ranjan chowdhury ने। देखिए adhir ranjan chowdhury कांग्रेस नेता हैं, कांग्रेस ने भी सपोर्ट किया, हालांकि कांग्रेस के कुछ विधायक नाराज चल रहे हैं और कांग्रेस आलाकमान को यह समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बात पे दिल्ली सरकार का साथ न दिया जाए। दर्शकों आप चलिए चल पड़ते हैं Atishi Marlena के पास। Atishi Marlena ने क्या कहा है इस विधेयक को लेकर? यह अध्यादेश गैर संवैधानिक है, दिल्ली के करोड़ों लोगों के अधिकारों का हनन कर रहा है, संघीय ढांचे के खिलाफ है। देखिए संघीय ढांचा, ये संघीय ढांचे की बात कर रही है जो आम आदमी पार्टी खुद किसी ढांचे को नहीं मानती है, करोड़ों अरबों का गबन करके भ्रष्टाचार करती है, फंस जाती है तो सीबीआई ईडी पर छापे मारने का कसूर लगाती है। और यही संघीय ढांचा जो पुराने दिल्ली के नियमों को बदल के रखना चाह रही थी। देखिए कल संदीप दीक्षित, शीला दीक्षित जी के बेटे जो ये कतई नहीं चाहते हैं कि कांग्रेस आलाकमान दिल्ली सरकार की बात सुने, अध्यादेश पर सपोर्ट करे, लेकिन उनकी बातों को दरकिनार किया जा रहा है। और इसके देखिए लगातार जिस तरीके से यहां पर उन्होंने यह हवाला दिया कि साहिब सिंह वर्मा, सुषमा स्वराज, इसके साथ साथ शीला दीक्षित जी और इन तमाम नेताओं ने उस कानून के अंतर्गत काम किया, तो अब दिल्ली सरकार को उस कानून में काम करने की इतनी दिक्कत क्यों हो रही है? केवल इसलिए क्योंकि अपने पास सभी शक्तियों को चाहिए, चाहे जो मर्जी वो दिल्ली में कर पाए। तो देखिए दिल्ली का बेड़ा तो गर्क पहले से हो गया और यही Atishi Marlena आप सरकार की पार्टी में से ये कह रही हैं कि संघीय ढांचे के खिलाफ है। तो संघीय ढांचे के खिलाफ तो खुद कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि आम आदमी पार्टी का सपोर्ट ना करे, लेकिन कांग्रेस आलाकमान इस बात पे नहीं माने और लगातार गठबंधन की वजह से सपोर्ट किया जा रहा है। अब देखिए यहां पर Atishi Marlena क्या कहती हैं। Atishi Marlena ने कह दिया कि संसद में लाया जा रहा है और कई अन्य क्षेत्रीय पार्टियां इसका सपोर्ट कर रही हैं, उम्मीद है बाकी पार्टियां बिल को अपोज करेंगी। मतलब क्षेत्रीय पार्टियां सपोर्ट कर रही हैं, कई ऐसी पार्टियां हैं जो, जो केंद्र के इस बिल को गलत ठहरा रही है और मैं चाहूंगी कि और सभी पार्टियां मिलकर केंद्र के इस बिल को गलत ठहराए। तो यह Atishi Marlena है। इसके साथ ही आपको बता दें RJD के एमएलए जो हैं, RJD के एमएलए वो भी कह रहे हैं, manoj jha जी वो कह रहे हैं कि ये लोग तय कर चुके हैं कि संघीय ढांचे को जिंदा नहीं रहने देना है, पार्लियामेंट का चलना नहीं हो पा रहा है इनकी वजह से। ये दिल्ली का बिल नहीं है, एक्सपेरिमेंट है। आज अगर अच्छे से हो जाएगा जहां जहां इनकी सरकार है, अगर जहां जहां इनकी सरकार नहीं है वहां वहां ये जीतने के लिए इस तरीके से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। और ये जो एक्सपेरिमेंट है ये आज नहीं कल परसों अब किसी भी राज्य में होगा तो हम इसके खिलाफ है, ये कहा है manoj jha ने, RJD के आपको बता दें कि जिस तरीके से वे सांसद हैं और इन्होंने जो कह दिया है कि ये एक्सपेरिमेंट है, आगे ये कहीं भी कर सकते हैं तो हम इसके खिलाफ है। आगे ये कहते हैं इन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल और मोरालिटी से कोई लेना देना नहीं है। ये देखिए आरएलडी के सांसद है और ऐसा कह रहे हैं, इन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी से लेना देना नहीं है, इन लोगों को नहीं पता है कि करना क्या चाहिए, उम्मीद है इतिहास आगे बदलेगा। तो देखिए ये तमाम नेताओं के बयान दिल्ली अध्यादेश को लेकर। अब rajya sabha की तैयारी और चर्चा है भारी, लेकिन चर्चा से बच रही विपक्ष पार्टी। अब देखते हैं कौन सा नया उदाहरण पेश करती दिखाई देगी। फिलहाल आपकी जो भी राय इस बाबत, जिस तरीके से दिल्ली सरकार की शक्तियों को कम किया जा रहा है आपको मैंने बताया, और यहां तमाम विपक्षी पार्टियों की बौखलाहट एक एक करके अब बयान सामने आ रहे हैं। जो भी आपकी राय जरूर रखें। बहुत शुक्रिया।